तो आइए स्टूडेंट्स, आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं अपना एक नया चैप्टर क्लास नाइन्थ का, जिसमें हम करने वाले हैं मैथमेटिक्स में Statistics. और ये स्टैट्स जो चैप्टर है ये नाइन्थ में ही नहीं सिर्फ टेंथ में भी है और इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स में भी आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आज की क्लास में स्टैट्स के बारे में थोड़ा सा हम थ्योरी पार्ट भी करेंगे, जिसमें हम समझेंगे कि स्टैट्स हम पढ़ते क्यों हैं, इसकी ज़रूरत क्या होती है और असली लाइफ में स्टैट्स कहाँ पे काम आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं चैप्टर 14 जो कि Class 9th की मैथ्स का है, स्टैट्स। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि स्टैट्स बनाते, बनाए क्यों जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको इतना पता होना चाहिए कि कई तरह के डेटा होते हैं, ठीक है। देखो, इसको डेटा पढ़ना, इसको डाटा मत पढ़ना कोई, पहले ही बता देता हूं, ठीक है। इसको डेटा पढ़ा जाता है। अब डेटा क्या होता है? डेटा होती है इंफॉर्मेशन, अलग-अलग तरह की इंफॉर्मेशन होती है। अब इंफॉर्मेशन अगर मैं स्कूल के बच्चों के मार्क्स की लूं तो वो भी एक इंफॉर्मेशन होती है कि पूरे स्कूल में फाइनल एग्जाम में बच्चों के कितने कितने मार्क्स आए। उसके अलावा अगर बच्चों की हाइट की बात करूं तो उसके लिए भी मैं इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड कर सकता हूं कि कितनी कितनी हाइट है। और साथ-साथ इंफॉर्मेशन और भी चीजों की रिकॉर्ड हो सकती है। कोई मुझे बताएगा और किस चीज की इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड हो सकती है? किसकी? हेल्थ की। हेल्थ की इंफॉर्मेशन कैसे रिकॉर्ड करोगे? इनकम की हो सकती है, ठीक है।
और जो इसमें कोरोना हुआ था जो भी।
हाँ बिल्कुल सही है। कोविड की अगर आप बात कर रहे हो तो कोविड के केसेस की इंफॉर्मेशन हमने उस समय रिकॉर्ड की थी, ठीक है, डेली बेसिस पे। बिल्कुल सही आंसर दिया आपने, ठीक है। तो ये जो इंफॉर्मेशन हम रिकॉर्ड करते हैं ये क्यों करते हैं, इसके कई रीजंस हैं। देखो, अगर मान लो मैं जानना चाहता हूं कि मान लो मेरा स्कूल है, मैं प्रिंसिपल हूं स्कूल का, ठीक है, और मैं जानना चाहता हूं मेरे स्कूल में बच्चे कितने पास होते हैं, पासिंग परसेंटेज क्या है, ठीक है, तो मैं इस इंफॉर्मेशन को वहां से निकाल सकता हूं। क्या बोल रहे हैं, जीरो? अच्छा ठीक है। <laughs> तो इस इंफॉर्मेशन को मैं डेटा से निकाल सकता हूं। उसी तरह अगर मैं जानना चाहता हूं कि कितने बच्चे सिर्फ और सिर्फ मैथ्स में अच्छे हैं, तो वो भी मुझे पता लग जाएगा। साइंस में अलग-अलग सब्जेक्ट के हिसाब से पता लग जाएगा। तो उसके हिसाब से हम डेटा कलेक्ट करते हैं। अच्छा ठीक है, सबसे बड़ा डेटा कलेक्शन कब होता है? जब सेंसस का डेटा होता है, ठीक है, पॉपुलेशन जब गिनते हैं। आपने देखा होगा आपके घरों पे भी आते हैं जनगणना वाले, जो रजिस्टर्स वगैरह लेके आते हैं और वो गिनते हैं कि आपके फैमिली मेंबर्स कितने हैं और किस चीज़ की इंफॉर्मेशन लेने आते हैं वो, फैमिली मेंबर्स कितने हैं, काम क्या करते हैं, अगर बच्चे हैं तो कितने साल के हैं, एज पूछते हैं, ठीक है, और अगर बूढ़े लोग हैं उनकी उम्र क्या है, तो ये सारी चीजें इकट्ठा करके वो ले जाते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं सेंसस। ठीक है, अगर आपको नहीं पता तो इस चीज को, ये जो डेटा कलेक्शन होता है इसको सेंसस बोला जाता है। ठीक है, इतना क्लियर है। अब इससे क्या-क्या निकल सकता है, अगर आप ध्यान से समझें तो सबसे पहले इनकम हम निकाल सकते हैं। ठीक है, जैसे कि सेंसस की अगर हम बात करें तो लोगों की इनकम के बारे में हमको पता लगता है, और इनकम से क्या प्रूफ मिलता है कि हम इनकम टैक्स कितना ले, गवर्नमेंट को इनकम टैक्स लेना होता है। ठीक है, तो अगर लोगों की इनकम उनको सही से पता होगी तो वो टैक्स ले पाएंगे, तो इसलिए ये डेटा काम आ गया, इंफॉर्मेशन काम आ गई। उसके अलावा बूढ़े कितने हैं, ठीक है, पेंशन कितने लोगों को देनी है हमको, तो गवर्नमेंट आपको पता होना चाहिए सिर्फ आर्मी वालों को पेंशन नहीं देती है, जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनको भी पेंशन देती है, तो ये भी पता लग जाता है हमको। ठीक है, उसके अलावा बच्चे कितने हैं, तो इसका मतलब हमको बच्चों की पढ़ाई पे, मतलब एजुकेशन पे कितना ध्यान देना है, ये भी गवर्नमेंट को पता लग जाता है कि अगर इस एरिया में इतने बच्चे हैं और स्कूल्स इस एरिया में कम हैं तो यहां पर स्कूल बनाने की जरूरत है। कितने बड़े लेवल पे काम कर रहा है डेटा। उसके अलावा अगर कोई आदमी किसी बीमारी से ग्रस्त है, ठीक है, कोई बीमार है काफी दिनों से, तो उसके बारे में जो हेल्थ टिप्स हैं वो हम वहां से ले सकते हैं। कहने का मतलब कि हम ये जान सकते हैं कि इस एरिया में कितने लोग बीमार हैं और किस बीमारी के शिकार हैं। उसके हिसाब से अगर उस एरिया में हॉस्पिटल्स कम हैं तो उसको भी हम हॉस्पिटल भी बना सकते हैं। ठीक है, समझ रहे हो? तो डेटा कितने बड़े लेवल पे काम करता है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलो, ये तो हो गया बेसिक इंट्रोडक्शन। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि डेटा किस लिए यूज होता है तो आपको सिंपली बता देना है। इसमें नोट करने वाला भी कुछ था नहीं, इसीलिए मैंने आपको नोट नहीं कराया है। तो बेसिकली अभी जो च-, अ, Class 9th में हम पढ़ रहे हैं, तो Class 9th में जो हम पढ़ रहे हैं उसमें बहुत बेसिक चीज बताई जाएगी आपको, क्योंकि मेन चीज 10th class में आएगी, फिर 11th में आएगी। ठीक है, तो अभी फिलहाल हम Class 9th के हिसाब से पढ़ रहे हैं बेसिक चीज। ठीक है, अब देखो करना क्या है। तीन चीजें होती हैं। एक होता है रॉ डेटा। अब रॉ डेटा का मतलब क्या है, अब यहां से इंपॉर्टेंट चीज शुरू हो गई है तो ध्यान से समझना। तो रॉ डेटा जो होता है इसका मतलब है, आपको मैंने एक काम दिया कि अपनी क्लास के जितने भी बच्चे हैं उनके मार्क्स रिकॉर्ड करो। किसी को भी काम दे दिया आप में से, ठीक है, तो आप ले गए रजिस्टर, आप रिकॉर्ड करने लग गए, तो आपने इस तरह से रिकॉर्ड किया।
कि पहला बच्चा रोल नंबर वन, जिसका रोल नंबर वन था, उसके आउट ऑफ हंड्रेड की बात कर रहा हूं मैं, हंड्रेड मार्क्स की बात कर रहा हूं, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम हुआ था तो पहले के ट्वेंटी मार्क्स आए, ठीक है। कौन हो सकता है वो? वैष्णवी, ठीक है ना। तो हो सकता है ये वैष्णवी छुपी हो इस इन मार्क्स के पीछे। दूसरे के सिक्सटी मार्क्स आए, ठीक है, आपने रिकॉर्ड कर लिया। तीसरे के नाइन्टी मार्क्स आए, ठीक है। यहां पे आर्यन खुश हो रहा है, लेकिन आर्यन तुमसे उम्मीद है भाई नाइन्टी से भी ऊपर लाने की, ठीक है। नाइन्टी में खुश मत हो, अभी और भी ज्यादा आने वाले हैं एक बच्चे के, तो उसमें हाथ खड़ा करना, ठीक है। उसके बाद चलो कंपैरिजन नहीं करेंगे हम बच्चों का, ठीक है। मार्क्स लिख देता हूं जल्दी जल्दी। आपने टोटल दस बच्चों के मार्क्स आपने लिख लिए, ठीक है। सेवंथ रोल नंबर के आए हैं नाइन्टी एट, एट्थ रोल नंबर के आए हैं बारह नंबर, नाइन्थ रोल नंबर के आए हैं सिक्सटी एट और टेंथ दसवें रोल नंबर के जो आए हैं वो है हंड्रेड नंबर, ठीक है। एक ऐसा भी था जो पूरे मार्क्स ले आया। तो ऐसे ही आपने सब बच्चों के नंबर रिकॉर्ड करके मुझे दे दिए। अब ये होता है रॉ डेटा। रॉ डेटा मतलब जैसे जैसे जिस बच्चे से आपने पूछा लिखते गए लिखते गए लिखते गए, ये रॉ डेटा हो गया। इसमें कोई कोई चीज मेरे को खास समझ नहीं आएगी जब आप ऐसे दोगे तो, ठीक है। अब मुझे अगर पता करना है कि बच्चों की परसेंटेज कितनी रही पास होने की, या मेरी क्लास की परफॉर्मेंस क्या रही, तो पता ही नहीं चल रहा। देखो पहले ट्वेंटी इसका मतलब बेकार है, उसके बाद सिक्सटी अच्छा है, नाइन्टी ये तो बहुत अच्छा है, पच्चीस बेकार है, पचास एवरेज है, एट्टी फाइव अच्छा है। क्या मतलब एक एक डिसीजन नहीं ले पा रहा हूं मैं, देख रहे हो। तो इसीलिए इसको बोला जाता है रॉ डेटा, जिसको पढ़ने के बाद सामने वाला आदमी कंफ्यूज हो जाए कि है क्या, ठीक है, उसको बोलते हैं रॉ डेटा। तो इस डेटा को, अच्छा मान लो ये तो दस बच्चे थे, अगर उस क्लास में सौ बच्चे होते, चलो वैसे आपके सेक्शन में मैक्स टू मैक्स फिफ्टी होते हैं मेरे ख्याल से, तो ऐसा डेटा चलो मुझे पूरे स्कूल का कलेक्ट करना है जिसमें हजार बच्चे हैं, जिसमें हजार बच्चे हैं, ठीक है ना। तो वहां पे क्या करोगे, ऐसे ही दिखाओगे मुझे या किसी इस तरह से दिखाने की कोशिश करोगे कि मेरे को आराम से समझ आए? तो ठीक है, ग्राफ बना सकते हैं और भी चीजें कर सकते हैं। तो यहां पर है ना, देखो इसको बोला जाता है रॉ डेटा। तो इसको सही करने के लिए आपको असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर, में लगाना होता है। असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर आपने लगा दिया तो उसमें मेरे को समझ आएगा कि कितने बच्चे कितने मार्क्स ला पाए हैं। तो एक ऑर्डर में लगाना है आपको, ठीक है। और फिर उस ऑर्डर का क्या करना है वो भी बताऊंगा। बहुत सारे जो बच्चों के मार्क्स लिखे हैं, अगर मैं उसको बहुत छोटे में आपको दिखा दूं तो आप समझ जाओगे कि हाँ ये स्कूल कैसा है पढ़ाई में, ठीक है। तो इसको रॉ डेटा बोलते हैं। और रॉ डेटा को जब आप अरेंज कर देते हो किसी तरह और उसको छोटा कर देते हो तो उसको बोलते हैं अरेंज्ड डेटा, ठीक है। उसको बोला जाता है अरेंज्ड डेटा। ये मत करना, ये, ये अभी नहीं करना है, जो मेन चीज है अभी बताऊंगा आपको। सब बच्चे एग्जाम्पल नंबर वन निकालेंगे अपनी बुक का। एग्जाम्पल नंबर वन में अगर हम पढ़ते हैं तो देखते हैं इन्होंने क्या डेटा दिया हुआ है। Consider the marks obtained by ten students in a mathematics test as given below. तो दस बच्चों के नंबर लिखे हुए हैं और ये हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड में से ही लिखे होंगे। तो सबसे पहले बच्चे के फिफ्टी फाइव नंबर हैं, उसके बाद देख सकते हैं thirty six, ninety five, seventy three, sixty, forty two, twenty five, seventy eight, seventy five और सिक्सटी टू। क्लियर? तो ये, ये कैसे लिखे हैं, जैसे जैसे उसने पूछे होंगे कि आपके कितने नंबर हैं लिख दिए, आपके कितने नंबर हैं लिख दिए, इस तरह से उसने डेटा कलेक्ट किया। तो यहां अगली लाइन पढ़ो, this data is called raw data. देख पा रहे हो? ठीक है, this data is called raw data. ये रॉ डेटा क्यों है? क्योंकि ये अरेंज नहीं किया गया। इतना क्लियर? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो रॉ डेटा मतलब the data which is not arranged, लिख लो, the, the data which is in raw form, which is in raw form and is not arranged is called raw data, is called raw data. चलो ये आपको समझ आ गया। उसके बाद एक और चीज आती है रेंज। रेंज के बारे में पढ़ेंगे हम। रेंज मतलब होता है, देखो जो भी सबसे बड़ा डेटा होगा ना, जो भी सबसे बड़ा नंबर होगा, जितना भी डेटा हमने कलेक्ट किया है, highest mark minus lowest marks, इसको बोलते हैं रेंज। जितना भी डेटा हमने कलेक्ट किया उसमें मान लो सबसे ज्यादा जिसके नंबर थे, ठीक है, उसको आगे लिख देना, और जिस बच्चे के सबसे कम नंबर थे उसको पीछे लिख देना, और दोनों को माइनस कर देना, तो वो आ जाएगा रेंज। ठीक है, तो ये, अ, हेडिंग भी डाल लो, इसकी डेफिनेशन बता देता हूं।
Range, it is the difference between, it is the difference between the maximum and the minimum marks in the data, the maximum and the minimum marks in the data. ये चीज क्लियर है? तो अब यहां पर आप ध्यान से समझना, अब हम करने क्या वाले हैं इस चैप्टर में। बड़ा सिंपल सा चैप्टर है। चैप्टर में आपको डेटा दिया होगा रॉ फॉर्म में, ठीक है। तो एक्सरसाइज, एक्सरसाइज जो हम कर रहे हैं, Exercise 14.2 पे आ जाएंगे सारे बच्चे सीधा, क्योंकि 14.1 में आप खुद कर सकते हैं, उसको खुद पढ़ लीजिए, बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है। और वो एक एक्टिविटी दी हुई है, वही है जैसे अपनी क्लास में बच्चों के मार्क्स पूछ के डेटा कलेक्ट कर लो, वही सब दिया हुआ है और कुछ नहीं है। तो अभी करना क्या है इस चैप्टर में, ध्यान से देखो। यहां पर आपको रॉ डेटा दिया होगा, आपको दिया होगा रॉ डेटा, और उसको आपको पहले तो अरेंज करना है, पहले तो अरेंज करना है, और अरेंज करने के बाद Frequency Distribution Table बनेगा, Frequency Distribution Table, और उसके बाद लास्ट में बनेगा grouped frequency, grouped frequency distribution, ठीक है। अब ये तीनों में फर्क क्या है, पहले तो ध्यान से समझना। देखो रॉ डेटा को अरेंज हो सकता है बुक में ही करके दें या आपको करना हो तो वो मैं आपको अभी बताऊंगा कैसे करना है। आप फोकस अभी ये करो, रॉ डेटा होता है जैसा मैंने आपको दिखाया, उसके बाद ये Frequency Distribution क्या होता है, देखो ध्यान से समझना। Frequency Distribution, अब मान लो कि मेरे पास बच्चे बहुत ज्यादा हैं, मान लो, अ, दो तीन क्लास के मेरे पास स्टूडेंट्स हैं, तो मैं उसको आसान तरीके से कैसे दिखाऊंगा, मैं इस तरीके से कैसे दिखाऊं कि वो आधे पेज में ही इंफॉर्मेशन आ जाए, क्योंकि दो तीन क्लास के बच्चे हैं, उसके, अ, उसके लिए जो मैंने पेज भरे होंगे कम से कम चार पांच पेज तो भर गए होंगे मार्क्स लिखने में, ठीक है। तो अब मैं ऐसा क्या करूं कि उसको ग्रुप बना दूं, ठीक है, उसको Frequency Distribution Table में कन्वर्ट करना है। अब कैसे करना है देखो ध्यान से, उसके लिए दो कॉलम बनते हैं। देखो एक्स बनता है, ध्यान से समझना, ठीक है, या आप ऐसे ही इसको क्लास मार्क लिख सकते हो, क्लास मार्क्स, और यहां पे लिखना फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी। अब देखो कैसे मैं ग्रुप कर रहा हूं, बहुत सारे बच्चों को छोटे-छोटे ग्रुप में डाल दूंगा, क्लासीफाई कर दूंगा। ठीक है, अब मान लेते हैं कि तीन बच्चों के, ठीक है, तीन बच्चों के पांच नंबर आए थे और सबसे कम मार्क्स उन्हीं के थे। सबसे कम किसके थे? पांच नंबर। ठीक है, तो यहां पर मैंने जो सबसे कम था वो लिख दिया, सबसे कम नंबर, देखो यहां पे नंबर के नीचे लिखा ही है, तो सबसे कम नंबर थे पांच, और ये कितने बच्चों के आए थे? तीन बच्चों के, तो यहां पर तीन लिख दिया। तो देखो तीन बच्चे इतने में आ गए। ठीक है, आगे देखते हैं। उससे ज्यादा जो थे मैंने देखा आठ नंबर थे और आठ नंबर आए थे दस बच्चों के, तो मैंने उनका एक ग्रुप बना दिया। उसके बाद मैंने देखा कि पंद्रह नंबर आ रहा था, पंद्रह नंबर, तो पंद्रह नंबर आए एक स्टूडेंट का, एक ही का आया था पंद्रह नंबर। ठीक है, तो उसके साथ एक ही लिख दिया। ये फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी मतलब होता है कितनी बार ये नंबर रिपीट हो रहा है। ठीक है, जितनी बार भी ये मार्क्स रिपीट होंगे उसको यहाँ पे एफ में डालना होता है। तो फ्रीक्वेंसी मतलब होता है रिपीटिशन। तो यहाँ पे पांच नंबर तीन बच्चों के, आठ नंबर दस बच्चों के, पंद्रह नंबर एक बच्चे का, और मान लेते हैं बीस नंबर आ गए फिफ्टी स्टूडेंट्स के। ठीक है, मान लो आ गए होंगे बीस नंबर। ठीक है, बीस सबका फेवरेट है। उसके अलावा थर्टी फाइव नंबर आए हैं, इसके बाद सीधा थर्टी फाइव नंबर आए हैं पांच बच्चों के, और सिक्सटी नंबर आए हैं ट्वेंटी बच्चों के। अब एक चीज देखो ध्यान से, मैंने कितने बच्चों की इंफॉर्मेशन यहां पे दिखा दी आपको। हाँ, कैसे पता लगा? देखो इन, इन सबको प्लस कर लो, देखो ये सेवेंटी हो गया, ये एट्टी हो गया, ठीक है, और ये एटी नाइन हो गया। एक और बच्चा मान लेते हैं, एक बच्चा सेवेंटी में था, नब्बे बच्चों की इंफॉर्मेशन दिखा दी आपको यहां पे। ठीक है, फर्क देख रहे हो? तो यहां पर रॉ डेटा को मैंने लिया और उसको ऐसे अरेंज करके आपको दिखाया, तो इससे मुझे ये पता लगा कि जो ज्यादा बच्चे हैं उनको मैं कम जगह में भी दिखा सकता हूं। इतना क्लियर? अब देखो कभी-कभी क्या होता है, और भी ज्यादा बच्चे होते हैं। अभी तो मैंने तीन चार क्लास का डेटा इकट्ठा किया, ठीक है, अब और ज्यादा बच्चे होते हैं तो क्या किया जाता है, उसके लिए ग्रुप्ड Frequency Distribution बनाया जाता है। उसमें क्या होता है, ध्यान से देखना, क्लास इंटरवल ठीक है, यहाँ पर तो क्लास मार्क्स लिखे थे, यहाँ पर क्या लिखा है, क्लास इंटरवल लिखा है, और यहाँ पे भी फ्रीक्वेंसी लिखा है। ये फ्रीक्वेंसी मतलब जितने बच्चों के आए होंगे उतना। अब देखो बहुत सारे बच्चे हैं, पूरे स्कूल के बच्चों का लेना है, तो मैंने विंडो बना दी, खिड़की बना दी कि जीरो से लेके दस मार्क्स, जीरो से लेके दस मार्क्स जितने बच्चों के भी आए होंगे ना उसको इसमें डाल दूंगा, और कम हो जाएगा ना डेटा। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, अभी तक तो अलग अलग लिख रहा था, पांच नंबर इतने बच्चों के, आठ नंबर इतने बच्चों के। अब मैं क्या कर रहा हूं, जीरो से लेके दस मार्क्स जितने भी बच्चों के आए होंगे यहां पे लिख दूंगा, तो मेरे को पता लगा हंड्रेड बच्चों के जीरो से लेके दस में आए, ठीक है, जिसमें वैष्णवी और उसके बेस्ट फ्रेंड्स भी हैं। अब आगे देखते हैं, यहां पर टेन से लेके ट्वेंटी, टेन से लेके ट्वेंटी मैंने देखा फिफ्टी बच्चों के नंबर है, ट्वेंटी से लेके थर्टी मैंने देखा नाइन्टी बच्चों के नंबर हैं, थर्टी से लेके फोर्टी, ट्वेंटी, फोर्टी से लेके फिफ्टी, टू हंड्रेड, फिफ्टी से लेके सिक्सटी, थ्री हंड्रेड, सेवेंटी से, सिक्सटी से लेके सेवेंटी, हजार। बड़ा स्कूल है, मान लो चार पांच हजार बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपने देखा साठ से लेके सत्तर के बीच में हजार बच्चे आ रहे हैं, मतलब इतने बच्चे साठ और सत्तर के बीच में नंबर लेके आए। तो यहां पर आपने एक चीज देखी होगी, यहां पे कितने बच्चों के बारे में बता दिया मैंने, कितने टोटल हजार थोड़ी बताया, ये सारे बच्चे भी तो गिनो। अब देखो वन थाउजेंड, पंद्रह सौ, सोलह सौ, तो लगभग सत्रह, साढ़े सत्रह सौ बच्चों के बारे में बता दिया, एक हजार सात सौ पचास बच्चों के। अब इससे मुझे थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा कि मुझे मतलब जो मेरा स्कूल है या जिस स्कूल के बारे में मैं जानकारी लेना चाहता हूं वो कैसा स्कूल है। तो यहां देखो सिक्सटी से सेवेंटी सबसे ज्यादा बच्चे आ रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये एवरेज स्कूल है। अभी हंड्रेड वाला मैंने डेटा लिखा नहीं है यहाँ पे, जगह कम थी इसलिए, वरना हंड्रेड वाला भी आप लिख सकते थे। तो यहां पर हमको पता लगा सबसे ज्यादा सिक्सटी से सेवेंटी में आ रहे हैं, तो समझ लो स्कूल की पढ़ाई ठीक ठाक है। तो ऐसे आप स्कूल के बारे में जजमेंट ले सकते हो और डेटा को, ज्यादा डेटा को छोटी जगह पे कलेक्ट करके रख सकते हो। क्लियर, समझ आया? तो आपको है ना क्वेश्चन में अगर बोला हो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बनाओ तो ये बनाना, उसमें क्या करना है आपको, ये नहीं बनाना, ये विंडो नहीं बनानी, ठीक है, क्लास इंटरवल नहीं बनाना, आपको सीधा क्लास मार्क लिखना है और ये देखना है कि कितने नंबर उसमें हैं, ठीक है, उसमें नंबर रिपीट भी हो रहे होंगे। तो हम क्या करेंगे, जितने नंबर आएंगे वो यहां पे लिखेंगे और एक एक बार ही लिखेंगे, और वो नंबर अगर रिपीट हो रहा है तो जितनी बार रिपीट हो रहा है उसको यहां पे लिखेंगे।
अब मैं करके दिखाता हूं आपको, तब आपको समझ आएगा। हाँ, एक और चीज, आपको अरेंज करना बहुत जरूरी है। कहने का मतलब ये जब आप लिखोगे ना, देखो मैंने अरेंज करके लिखा है यहाँ पे, नीचे से ऊपर की तरफ होना चाहिए, ये ऊपर नीचे ऐसा नहीं होना चाहिए, पहले अरेंज करके लिखोगे। चलो डिसेंडिंग में भी कर सकते हो, हाँ ठीक है, लेकिन हमेशा कोशिश करके असेंडिंग में करना, क्योंकि आगे जाके जब कैलकुलेशन वाली चीजें आएंगी ना तो उसमें कंफ्यूज ना हो जाओ कहीं, ठीक है। तो चलो इसको नोट कर लो जल्दी से, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है, अब हम करेंगे example number two. Example number one तो बहुत छोटा सा था, उसमें ज्यादा बच्चे भी नहीं थे, दस बच्चे थे टोटल। एग्जाम्पल नंबर टू में देखो दस से ज्यादा बच्चे हैं, मतलब यहाँ पे थर्टी स्टूडेंट्स हैं टोटल, ठीक है, तीस बच्चे हैं। तो इसके लिए मैं क्या करने वाला हूं, Frequency Distribution Table बना के दिखाऊंगा आपको। एग्जाम्पल नंबर टू कर रहे हैं हम, जिसमें हम Frequency Distribution Table बनाएंगे। और अभी मैंने आपको बताया था फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में दो कॉलम बनते हैं, जिसमें सबसे पहले मैं लिख रहा हूं क्लास मार्क्स, क्लास मार्क्स, और कॉलम बना के यहां पे लिख देता हूं फ्रीक्वेंसी। अच्छा ठीक है, इसको और आसान बनाने के लिए मैं एक और मेथड यूज करता हूं जिसको बोलते हैं Tally Marks, जिसको बोलते हैं Tally Marks. ठीक है, आपको भी कोशिश करके यही वाला जो तरीका है वो अपनाना है। यहां पे फ्रीक्वेंसी बनाएंगे। अब ये Tally Marks क्या होता है, देखो आपने देखा होगा कुछ इस तरह का Tally Mark होता है, ठीक है। ये चार का ग्रुप बनता है, ये जब भी एक नंबर आता है तो हम एक डंडा खींच देते हैं, ठीक है, और जैसे ही चार का ग्रुप बनता है तो पांचवें डंडे से इसको इस तरह से काट दिया जाता है, तो ये पांच का ग्रुप बन जाता है, तो इसको गिनना भी आसान हो जाता है बाद में। ऐसे अगर दो ग्रुप हो गए तो समझ, समझ जाओ कितने नंबर हो गए, दस नंबर हो गए, है ना। तो इसी चीज का हम यूज करने वाले हैं इसमें, और बड़े सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो सबसे पहले क्लास मार्क्स लिखना है हमको। अब ये तो क्वेश्चन में जो आपको जितने भी नंबर्स दिए हैं क्वेश्चन में, उसमें से आपको मिलेगा, और याद रखना असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे इसको, अरेंज करके लगाना है, उल्टा सीधा मत लगाना, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं देखूं, सबसे पहले सबसे छोटा कौन सा नंबर दिखाई दे रहा है भीड़ में, टेन दिख रहा है। उसके बाद उससे बड़ा ट्वेंटी है। देखो इतना तो आपको करना ही पड़ेगा, इतना तो आपको करना पड़ेगा, इसमें से देखना पड़ेगा कि कौन सा नंबर छोटा है कौन सा बड़ा है, ठीक है। ट्वेंटी के बाद थर्टी सिक्स है, उसके बाद फोर्टी है, और fifty, fifty six, sixty, seventy, seventy two, एटी, एटी एट और नाइन्टी टू और नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो इस तरह से नंबर्स लिखे हुए हैं। हाईएस्ट नंबर क्या है? Ninety five. तो ये देखो मैंने एक एक बार लिख दिए सारे, भले ही उसमें दो दो तीन तीन बार दिए थे, लेकिन मैंने एक ही बार लिखा है, ठीक है। अब देखो मैं क्या करने वाला हूं, Tally Marks यूज करके बड़े आसान तरीके से मैं इसको ये इसमें अरेंज कर सकता हूं फ्रीक्वेंसी में। कैसे? स्टार्टिंग ही। अब ऐसा नहीं है कि अगर यहां पे टेन लिखा है तो आप सब में टेन ढूंढोगे, नहीं, ऐसा मत करना, ठीक है। आप क्या करना, पहले के पांच नंबर पढ़ लो, पांच या पांच पढ़ लो या तीन पढ़ लो, जो भी आप जितने भी याद कर सको, ठीक है। तो अब देखो मैं कैसे कर रहा हूं, मुझे पता है ten, twenty, thirty six, ninety two और नाइन्टी फाइव। तो यहां पे ten, twenty, thirty six, ninety three, sorry ninety two और नाइन्टी फाइव कर दिया। ये सारे एक एक बार आ गए। अगले पांच पढ़ेंगे, forty, fifty, fifty six, sixty, seventy, forty, fifty, fifty six, sixty और सेवेंटी, ये सारे एक एक बार आ चुके हैं। Ninety two, eighty eight, eighty, seventy, ninety two देखो दूसरी बार आ रहा है, एटी एट, एटी और सेवेंटी, सेवेंटी दूसरी बार आ रहा है, seventy two, seventy, thirty six, forty, seventy two, seventy तीसरी बार आ गया, थर्टी सिक्स, उसके बाद है फोर्टी, उसके बाद थर्टी सिक्स, फोर्टी, तो इस, इसमें थर्टी सिक्स लगा दिया, फोर्टी, उसके बाद थर्टी सिक्स और दोबारा से फोर्टी, इस तरह से करना है। समझ आ रहा है? देखो दो लाइन हमने खत्म भी कर ली। तीसरी लाइन पे आते हैं, ninety two, forty, fifty, fifty, ninety two, forty, fifty और दोबारा से fifty, fifty six, sixty, seventy, sixty, fifty six, sixty, seventy और सिक्सटी दोबारा से, फिर दोबारा से एक बार सिक्सटी और एटी एट है, तो यहां पे सिक्सटी एक और बार आ गया और एटी एट यहां पर एक और बार। क्लियर? तो कोई भी नंबर पांच बार नहीं आया, चार बार आए हैं, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये जो नंबर्स हैं उसको उठा के यहां पे लिख दूंगा। तो ये एक बार आया है, टेन जो एक बार आया है, उसके बाद जो ट्वेंटी है, ट्वेंटी भी एक बार आया है, थर्टी सिक्स की बात करूं तो तीन बार आया है, फोर्टी, 53 बार आया है, 56 दो बार है, 4 दोबारा से 4, ये 1 हो गया, उसके बाद वाला भी 1 हो गया, ठीक है। ये लाइन खींचने की आपको जरूरत नहीं है, तो आपको समझाने के लिए ताकि सही से दिखे इसलिए मैंने यहाँ पे कर दिया है। यहाँ पे 3 हो गया और यहाँ पे आखिरी में भी 1 हो गया। तो इस तरह से आप Frequency Distribution Table बना सकते हो, है नहीं सिंपल कर लोगे। सबसे पहले इसको थोड़ा सा अरेंज करने में हो सकता है थोड़ा टाइम लगे, लेकिन एक बार ये अरेंज हो गया, इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग में ही लगाना है। अगर आपने उल्टा सीधा लगा दिया तो मार्क्स कट जाएंगे, पहले बता रहा हूं, ठीक है। उसके बाद Tally Marks बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, वो तो जैसे जैसे आते जा रहे हैं नंबर वैसे बनाना। और गलती से ये मत करना, जैसे मैंने आपको बताया कि 60 अगर 4 बार लिखा है तो उसको 60 को ढूंढ रहे हो, 1 2 3 4, टाइम वेस्ट होगा। जैसे जैसे जो मिल रहा है सीधा सीधा नंबर डंडे डालते रहो उसमें, ठीक है। उसके बाद फ्रीक्वेंसी यहां पर लिखने के बाद हमको फ्रीक्वेंसी पता लग चुकी है कि कौन सा नंबर कितनी बार आया है। तो टोटल 30 स्टूडेंट्स की लिस्ट मैंने यहां पे तैयार कर दी है। तो अब कौन सा डेटा ज्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, जो बुक में क्वेश्चन में दिया था वो ज्यादा आसान लग रहा है कि ये जो दिया है वो वाला ज्यादा आसान है? ये वाला आसान है, जाहिर सी बात है। चलो इससे पहले मैं एग्जाम्पल नंबर 3 करूं, आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं जो कि आपको करना है। Exercise 14.2 पे आ जाओ। Exercise 14.2 पे क्वेश्चन नंबर 1 जो दिया हुआ है वो आपको करना है। इसमें ब्लड ग्रुप्स है, क्वेश्चन समझा देता हूं आपको। 30 स्टूडेंट्स के ब्लड ग्रुप्स के बारे में आपको दिया हुआ है। आपको पता है ए ब्लड ग्रुप ए होता है, बी होता है, ओ होता है और ए बी होता है। यहाँ पे 4 तरह के ब्लड ग्रुप हैं, ए, बी, ओ और ए बी, ठीक है। तो सबसे पहले ये मार्क्स में लिखना, क्लास मार्क्स में ये वाला लिख देना। अब इसको अरेंज तो करने की जरूरत नहीं है, इसको तो जैसे तैसे लिख दो, ये नंबर तो है नहीं जो अरेंज करोगे। उसके बाद Tally Marks, यहाँ पे Tally Marks बनाना, उसके बाद यहाँ पे फ्रीक्वेंसी बनाओ। चलो जल्दी जल्दी करो, देखते हैं कौन पहले करता है।